गुड मॉर्निंग आगे हमने फंगाई को फंजाई को डिस्कस किया था, जिसमें सेप्टा नहीं था मतलब ये जो माइसीलिया था वो पूरा सिनोसाइटिक यानी मल्टी न्यूक्लिएटेड था। अभी इसका एडवांस्ड मतलब जिसमें सेप्टा फॉर्म हो जाता है और इंडिविजुअल न्यूक्लियस रहती है, ये वाला पोर्शन डिस्कस करेंगे। इसमें थ्री टाइप है Ascomycetes बेसिडियोमाइसेटिस और ड्यूटेरोमाइसेटिस तो आज हम जो डिस्कस करेंगे वो है Ascomycetes उसका दूसरा नाम है सेक फंजाई। क्यों? क्योंकि ये जो उसका जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तब उसमें सेक बनाता है, वो सेक को बोलते हैं एस्कस और एस्को, इसीलिए उसको बोलते हैं Ascomycetes. तो ये दोनों तरह में पाए जाते हैं, मतलब ये यूनिसेल्यूलर भी होते हैं, मल्टीसेल्यूलर भी होते हैं। यूनिसेल्यूलर का एग्जांपल है ईस्ट। ईस्ट के बहुत सारे स्पीसीज हैं। मल्टीसेल्यूलर में ये अपने टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल दिए हैं, वो पेनिसिलियम है, कैल्विसेप्स है, एस्परजिलस है और न्यूस्पोरा है। तो ये सारे एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, इसीलिए मैंने एक शॉर्ट ट्रिक भी बनाई हुई है यहाँ पे। आप अगर चाहो तो ये इस तरह से याद रख सकते हो या आप अपनी तरह से भी अपनी ट्रिक बना सकते हो। Ask me as per norms new year पे कल वाइस प्रेसिडेंट पेन देगा, तो इसमें आस्क मी से बन जाएगा अपना Ascomycetes, एस्पर से बन जाएगा एस्परजिलस, न्यू से बन जाएगा न्यूरोस्पोरा, ईयर से बन जाएगा ईस्ट, कल वाइस प्रेसिडेंट कल वी सेप से बन जाएगा अपना कैल्विसेप्स, पेन से बन जाएगा पेनिसिलियम। और ये दोनों पेनिसिलियम है वो अपने फर्स्ट टाइम जो अपना जो एंटीबायोटिक डिराइव किया था वो पेनिसिलियम से ही डिराइव किया था, and it is also known as a wonder drug. दूसरा न्यूरोस्पोरा भी आप याद रखें क्योंकि ये बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में, जेनेटिक काम के लिए इसको बहुत यूज़ किया जाता है। तो अभी Ascomycetes की हम डिटेल में देखेंगे कि ये एसेक्सुअल और सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन दोनों रिप्रोडक्शन शो करते हैं। जो एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है वो स्पोर फॉर्मेशन से होता है और वो ये स्पोर है वो माइसेलियम के बाहर बनते हैं, इसके इसीलिए उसको एक्सोजीनियस बोलते हैं। और ये जो स्पोर्स की जो पूरी छोटी छोटी ऐसी चेन बनती है, इस तरह से चेन बन जाएगी जो स्पोर्स की, इसको बोलते हैं कोनिडिया।
फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वो बनता है माइसेलियम के अंदर बनता है, इसीलिए से इसको हम एंडोजीनियस बोलते हैं और इसको, इसका फिर बाद में जो स्पोर्स बनते हैं इसको बोलते हैं एस्कोस्पोर्स, और वो सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है इसको बोलते हैं एस्कस। फिर इसके जो फ्रूटी, फ्रूटिंग बॉडी बनती है वो इसको बोलते हैं एस्कोकार्प। तो ये रहा अपना एस्को Ascomycetes का शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है। और इसमें हम दो, दो की साइकिल देखेंगे, ईस्ट की और दूसरी पेनिसिलियम की भी साइकिल देखेंगे। तो ईस्ट में, ईस्ट पहला किसने ढूंढा? एंटोन वैन लियोनहॉक ने। ईस्ट की सेल वॉल किस, किस चीज़ की बनती है? तो काइटिन, प्रोटीन, काइटिन बहुत कम रहता है, लेकिन chitin, protein, lipid and polysaccharides. कोई कोई टेक्स्ट बुक में या कोई बुक में आप वहाँ पे फॉस्फोरिक एसिड भी पाएंगे, तो chitin, protein, lipid, polysaccharides and phosphoric acid, इस तरह से आप मान के चले। ऑब्वियस है कि ये फंजाई है तो उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन सेप्रोफाइटिक होगा। और ये एक्स्ट्रा सेल, ये सारे जो सेप्रोफाइटिक ऑर्गेनिज्म है सारे एक्स्ट्रा सेल्यूलर न्यूट्रिशन ही लेते हैं, मतलब कि वो अपना एंजाइम्स है वो सारे जिस सबस्ट्रेटम पे लगे हुए हैं, सपोज ब्रेड पे लगे हुए हैं तो ब्रेड में से उसको न्यूट्रिशन लेना है तो सारे एंजाइम्स वो अपने ब्रेड पे छोड़ देंगे और जो उसका जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है उसको सिंपल स्ट्रक्चर में चेंज करके फिर बाद में एब्जॉर्बेबल फॉर्म में आ जाएगा, तब अपने बॉडी के अंदर वो लोग खींच लेंगे। तो इसमें ईस्ट में होता है जाइमेस। जाइमेस है वो कॉम्प्लेक्स शुगर को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है और ये जाइमेस की वजह से ये बहुत अपना यूज़फुल है। हमारा जो प्यारा पिज़्ज़ा है वो इसका बेस है, उसमें यूज़ होता है। ब्रेड जो खाते हैं जिसमें सैंडविचेस खाते हैं, सैंडविचेस में ब्रेड में भी ये लगता है। ये क्यों लगता है? क्योंकि ईस्ट की एक स्पेशलिटी है। एक तो हमने देखा कि इस convert sugar simple complex sugar into simple sugar. तो सपोज हमने आटे में डाल दिया तो आटे में रहता है स्टार्च, तो स्टार्च को वो सिंपल शुगर में कन्वर्ट करेगा और शुगर है उसको ब्रेक डाउन करके इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में बदल देगा। जो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो गैसियस फॉर्म में होता है, वो गैस है वो अपने आटा के बीच में ट्रैप हो जाएगा और ब्रेड और जो उसका पिज़्ज़ा का बेस है वो थोड़ा स्पॉन्जी बनेगा। तो ये स्पॉन्जीनेस के लिए ही हम इसका इस्तेमाल करते हैं। दूसरा एक बाई प्रोडक्ट है, हमारे लिए बाई प्रोडक्ट है, किसी के लिए वो मेन प्रोडक्ट भी बन जाता है। जैसे ब्रूइंग इंडस्ट्री है तो ब्रूइंग, ब्रूइंग इंडस्ट्री में आ, ये अगेन जो इसका एंजाइम है जाइमेस, वो अगेन शुगर को इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में यूज़ स्प्लिट करता है। तो यहाँ इथेनॉल इसके लिए यूज़फुल है, क्योंकि बियर में इथेनॉल चाहिए होती है, अल्कोहल चाहिए होता है, विस्की में अल्कोहल चाहिए होता है। तो ये सब सारी ब्रूइंग इंडस्ट्रीज़ है जिसमें alcohol is their main product, तो इसमें भी ये यूज़ होता है ईस्ट। इसके दो, दोनों मोड के रिप्रोडक्शन पाए जाते हैं, sexual as well as sexual. Sexual mode of reproduction हम नेक्स्ट में देखेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वैसे भी कुछ देखने जैसा नहीं है क्योंकि ये यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, तो बहुत ज़्यादा देखने देखना जैसा नहीं है। लेकिन एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में by budding and by fission दो तरह पाए जाते हैं। मतलब बाय बडिंग मतलब एक उसका आउटग्रोथ होता है और ये आउटग्रोथ में ये न्यूक्लियस फिर डिवाइड होके अंदर चली जाती है। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा हुआ है कि सपोजिंग एक, एक ईस्ट है, तो ईस्ट के अंदर एक न्यूक्लियस है, तो पहले ये एक अपना छोटा सा यहाँ पे आउटग्रोथ बना लेगा, ये सेल वॉल चली जाएगी। फिर ये जो न्यूक्लियस है वो डिवाइड होके दो हो जाएगा, इसको बोलते हैं कैरियोकाइनोसिस। फिर बाद में एक न्यूक्लियस माइग्रेट करके यहाँ चल, चली जाएगी, मीनवाइल ये छोटा वाला हिस्सा फिर बड़ा हो जाएगा, काफ़ी बड़ा हो जाएगा। और जब अपने सेल्फ, सेल्फ सस्टेन मतलब खुद अपनी, अपना कार्य कर सकता है, तब ये, ये वाला यहाँ माइग्रेट करके चला जाएगा। और जब अपना काम खुद कर सकता है तब यहाँ से वो बना देगा और ये फिर फॉल ऑफ करके अपनी इंडिविजुअल लाइफ सर्वाइव में सर्वाइव करेगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ये बड जब बन रहा होता है तब उसके ऊपर दूसरा बड बन जाता है और इसके ऊपर तीसरा बड बड बन जाता है, ऐसा भी होता है कभी-कभी। तो ये भी डिवाइड करके इसमें न्यूक्लियस डाल देता है, ये डिवाइड करके उसमें न्यूक्लियस डाल दे, डाल देता है। तो इस तरह से एक स्यूडो माइसिलियम मतलब एक माइसिलियम, एक्चुअली ये माइसिलियम क्योंकि ये यूनिसेल्यूलर है, माइसिलियम का कोई क्वेश्चन है ही नहीं क्योंकि वहाँ सेप्टा बनना ही नहीं है, तो एक माइसिलियम्स का फॉल्स अपीयरेंस देता है, तो इसको स्यूडो माइसिलियम भी बोलते हैं। एक हुआ बडिंग से, दूसरा हुआ फिशन, फिशन से। तो फिशन माने बीच में से कट जाना, उसको बोलते हैं फिशन। लेकिन इस, ये थोड़ा प्लांट लाइक कैरेक्टर भी दिखाता है, तो इसमें से पहले फर्स्ट ये प्लेट बनेगी, ये प्लेट बनेगी, मतलब कि जब न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएगा, मतलब कैरियोकाइनेसिस हो जाएगा, तो एक न्यूक्लियस माइग्रेट हो जाएगा यहाँ पे, दूसरा एक यहाँ रह जाएगा, फिर उसका वैक्यूल्स यहाँ पे अपीयर होगा और फिर बाद में सेंटर में एक प्लेट बनेगी, वो प्लेट में से फिर ये इन्वेजिनेशन से ये कॉन्ट्रैक्शन होते होते ये दो पीसेस में बट जाएगा। तो इसको बोलते हैं साइटोकाइनेसिस। तो इस तरह से फिशन होके भी हो सकता है। तो asexual reproduction by budding and by fission, ये दो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है अपने यीस्ट में। अभी हम थोड़ा आगे ये वाला हिस्सा समझ लेते हैं, फिर बाद में हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नेक्स्ट लेक्चर में जाएंगे कि ये बहुत बार ये आप आपको ये वर्ड सुनने को मिलेगा कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड क्या है। तो बहुत से ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं, लोअर क्लास ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो अपनी पूरी लाइफ साइकिल में एन में बिता देते हैं। हम, हमको ये मालूम है कि हमारा जो क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर है वो टू एन है, मतलब हमारे पास 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम है, 23 प्लस 23 ऐसा 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम है। तो 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम है, तो ये मानो सपोजिंग हम ऐसा एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बनाते हैं कि हमारा जब रिप्रोडक्शन होता है तो मेल के पास टू एन होगा, फीमेल के पास टू एन होगा, मतलब इसके पास 46 हो गए और फिर ये फीमेल के पास 46 हो गए। इसका जब फ्यूज़न हो जाएगा फिर से बन जाएगा 92, और अभी एक दूसरी फीमेल आएगी जिसके पास 92 है, तो 92 और 92 फ्यूज़न हो जाएगा, 184 हो जाएगा। ऐसा तो हो नहीं सकता, this is not possible, क्योंकि क्रोमोसोम नंबर हर टाइम बढ़ जाए तो ये पूरा अपना लाइफ है वो पूरा ये इस पर डिपेंडेंट है। ये पूरा हमारा जो प्रोटीन बनना है, सब जो पूरा मेटाबॉलिज्म है ये क्रोमोसोम पे डिपेंडेंट है। तो ये तो नंबर फिक्स ही रहना चाहिए और इसमें कोई भी चेंजेस is not allowed. तो ये कैसे होता है? तो ये एक उसका जो डिवीज़न बनता है टू एन, टू एन, उसको पहले हमारे पास दो तरह के सेल होते हैं, सोमेटिक सेल और जर्माइनल सेल। तो जो सोमेटिक सेल है, सेल होते हैं, सपोजिंग स्किन, तो स्किन जब डैमेज हो जाती है, निकल जाती है, तो उसके ऊपर हमें स्किन ही चाहिए होती है, दूसरी कुछ चीज़ नहीं चाहिए होती है। तो इसका स्ट्रक्चर अगर टू एन है तो फिर टू एन ही चाहिए होता है। तो इस प्रकार के डिवीज़न को हम माइटोसिस बोलते हैं, इसको इक्वेशनल डिवीज़न बोलते हैं। तो इसके न्यूक्लियस में भी टू एन होना चाहिए। सपोज हमारे मसल कट गए हैं, फिर दूसरे मसल उसमें बनने हैं, तो फिर उसमें भी टू एन चाहिए होते हैं। तो ये ये जो डिवीज़न होती है उसको टू एन यानी माइटोटिक डिवीज़न बोलते हैं। लेकिन जब उसका रिप्रोडक्शन होता है तभी अगर टू एन में रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन करेंगे तो हर बार मल्टीप्लाई ऐड होता जाएगा और जाके कितने नंबर बन जाएँगे। तो इसको हमारे एक दूसरा सेल रहता है जिसको बोलते हैं जर्माइनल सेल। जर्माइनल सेल है, उसमें गैमेट बनते हैं जिसको जो एन और एन में स्प्लिट कर देते हैं, इसको बोलते हैं मियोसिस। तो जहां जहां जो जो ऑर्गेनिज्म टू एन में सर्वाइव करती है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है वो एन और एन में चेंज हो जाती है। तो ये स्टेज जो एन वाला स्टेज है उसको बोलते हैं गैमेटोफाइट, और जो टू एन वाला स्टेज उसका जो होता है उसको बोलते हैं स्पोरोफाइट। तो एक तो हमने ये देखा कि जो स्टेज टू एन वाला है उसको हम स्पोरोफाइट बोलेंगे और जो स्टेज एन वाला है उसको हम गैमेटोफाइट बोलेंगे। लेकिन याद रखें गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट सिर्फ फंजाई और प्लांट में ये वर्ड यूज़ करते हैं, एनिमल्स के लिए ये वर्ड यूज़ नहीं होते हैं। दूसरा, जो ऑर्गेनिज्म पूरा लाइफ अपना एन में व्यतीत करता है, मतलब पूरा वो एन से ही उसका ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म का या फंजाई का अपना जेनेटिक मेकअप है, तो उसको हम हैप्लॉन्टिक ऑर्गेनिज्म ही बोलेंगे। और जिसका जो टू एन में अपना पूरा लाइफ साइकिल बिताता है उसको डिप्लॉन्टिक ऑर्गेनिज्म बोलेंगे। लेकिन उसको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आने के लिए वो टेम्पररीली जब एन और एन में आएगा तो वो हैप्लॉन्टिक एक टाइम ही होगा, मतलब पूरा लाइफ साइकिल अपना टू एन में ही बिताएगा, लेकिन जब रिप्रोडक्शन की बारी आएगी तभी वो एन और एन बनाएगा या एन और एन में वो अपना गैमेट बनाएगा। तो इस तरह से हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक ये वर्ड यूज होते हैं, स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट ये वर्ड यूज होते हैं। मैंने इसीलिए समझाया कि अभी जितनी बार रिप्रोडक्शन या कुछ भी आएगा तो ये आपको स्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट, हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक ये वर्ड बार बार सुनने को मिलेंगे, इसीलिए मैंने ये आपको यहाँ समझा दिया। आगे भी जितनी बार आएगा उतनी बार ट्राई करूँगा कि आप एक थोड़ा थोड़ा इसके बारे में बताते बताते जाऊं। जब तक आप लेसन माइटोसिस और मियोसिस नहीं कर लेंगे तब तक इसमें क्लियर कट आपको समझ में तो नहीं आएगा, लेकिन it will be very very useful कि आप जब आगे आएगा तब ये क्या है इतना तो आप समझ गए होंगे। तो इस ये पूरा चैप्टर में आपको याद ये सारे इसके एग्जाम्पल रखने हैं। Ascomycetes माने वो जो सेप्टेट वाली फंजाई है, दूसरा इसमें ईस्ट वाली ये है वो ब्रूइंग इंडस्ट्री और बेकिंग इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। और इसकी दो फंजाई यानी पेनिसिलियम है, उसमें से पेनिसिलिन डिराइव होता है which is known as a wonder drug. Neurospora है, वो बायो बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में भी बहुत यूज़ होता है। तो इतना चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट टाइम इसके, इसका हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे, आ, किसका, ईस्ट का, और फिर बाद में हो सके टाइम है तो इसमें एक दूसरे का पेनिसिलियम का भी लाइफ साइकिल कवर करने की ट्राई करेंगे। Thank you very much.